स्वागत है दोस्तों आप सभी का हमारे यूटूब के चैनल में दोस्तों आपको कई बार ऐसी दीकत आती होगी कि जैसे आप अपने मुबाइल पर स्क्रिन सोट लेते हैं तो आपको वहाँ पर उस स्क्रिन सोट को पूरा लेना पड़ता है तब भी वो चल पाता है यह देखे मैं एक स्क्रिन सोट आपको यहां पर लेकर दिखा देता हूं जैसे हमने स्क्रिन सोट लिया हमने यहां पर इस स्क्रिन सोट को पूरा लेना पड़ेगा अपने मुबाइल में तो हमें क्या करना है दोस्तों हमें अपने मुबाइल में एक एप्स को डाउनलोड करना है जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्सिन बॉक्स में मिल जाएगा आप वहां से जाके इस apps को डाउनलोड कर सकते हैं इस apps का नाम बेसिकली मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों इस apps का नाम है selection screenshot तो दोस्तों सबसे पहले आपको इसको play store से डाउनलोड करना है तभी आप इसको इस्तेमाल कर पाओगे या आप इसको वीडियो के जो link होता है description होता है description में उसका link मैं आप डाल दूँआ वहां से जाके आप इस apps को डाउनलोड कर सकते हैं तो दोस्तों आपको simple क्या करना है इस apps को डाउनलोड करने के बाद ये apps कुछ इस तरह का आपको दिखाई देगा जैसा है icon आपको दिखाई दे रहा है तो आपको क्या करना है दोस्तों इस apps को यहाँ पर click करना है और click करने के बाद ये देखे दोस्तों हमारे सामने कुछ इस तरह का interface यहाँ पर show हो जाता है तो आपको क्या करना है जो हमें यहाँ face दिखाई दे रहा है अब ये minus degree में हमें दिखा रहा है कि इसका smile minus degree में है अगर हम इसको click करके यहाँ पर इसके smile के उपर इसके चेहरे के उपर हमें click करना है और click करने एक बादे देखिए हमारे सामने यहाँ पर start now का option दिखाई दे जाएगा तो आपको क्या करना है दोस्तों यहाँ पर start now के option पर click करना है click करने के बाद देखिए हमारे apps का काम यहाँ पर बिल्कुल हो चुका है तो आपको simple क्या करना है अपने home screen के उपर चले जाना है अब हम बिल्कुल back आचुके हैं तो अब इसका इस्तेमाल हम किस तरह से कर सकते हैं तो मैं आपको बता देता हूँ आपको यहाँ पर notification bar को on करना है नीचे की तरफ scroll करना है और यह देखिए हमारा apps यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा आपको जैसे ही कोई image का screenshot लेना है या किसी photo का apps का screenshot लेना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर click करना होगा यहाँ पर आपको click करना है click करने के बाद यह देखिए दोस्तों हमारा apps कुछ इस तरह से यहाँ पर select हो चुका है तो आपसे पूछ रहा है कि आप अपने screenshot को कितना लेना चाहते हैं तो आप जितना चाहे उतना screenshot ले शकते हैं आपको पूरा screenshot लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी कई बार होता है दोस्तों जैसे हमें कोई भी एक picture लेनी पड़ती है या हमें कोई documents नेट से Chrome browser से उनको download करना पड़ता है तो हमें उसका पूरा screenshot लेना पड़ता है लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताऊंगा कि आप पूरा screenshot नहीं लेना आपको जितना चाहे जितनी आपको जुरूरत हो उसी हिसाब से आप अपना यहां पर screenshot ले शकते हैं तो simple आपको क्या करना है दोस्तों जहां जितना आपको screenshot चाहिए वहां पर इसको रख दीजिए और यहां पर आपको एक टिक का option दिखाई दे जाएगा और यहां पर एक टिक का option आपको दिखाई दे रहा होगा इसके उपर आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद यह देखे दोस्तों हमारा screenshot automatic हमारी gallery में save हो जाता है तो है ना दोस्तों कमाल की trick तो आप इस trick को आजमा सकते हैं लिंक आपको वीडियो के description box में मिल जाए गई सैपस का तो मैं फोटो आपको दिखा देता हूं कि हमारा कहां पर यह हुआ नहीं कोई हमें comment करके बोलेंगे कि भाई तुमने फेक वीडियो बनाई है देखे दोस्तों हमारा photo भी जो हमने चोटा screenshot लिया था यह हमारा image भी यहाँ पर आ चुका है तो दोस्तों इस तरीके से आप इस्तिमाल करके आप जितना चाहे उतना ही screenshot ले शकते बड़ा screenshot लेने के आपको बिलकुल भी जरूरत नहीं पड़ेगी तो I hope आज की वीडियो आप सभी को पसंदाई होगी और आपके लिए useful रही होगी तो अगर आपको आज की वीडियो पसंदाई हो तो please एक like कर दीजिए अगर आप अभी तक हमारे channel पर नहीं हो तो please channel को subscribe करके bell icon को जरूर प्रेस कर ले और notification को आल कर ले ताकि हमारे नई वीडियो आप तक मिल से के सबसे पहले तो मिलते हैं दोस्तो ऐसी टेकनिक के साथ next वीडियो में तब तक के लिए दीजिए इजाज़त जैहिन